सब्सक्राइब टू डिजी बाते चैनल एंड फ्रेस्टी बेल आइकन पर लेटेस्ट वीडियोज एंड अल दी अपडेट्स अश्कार दोस्तो डिजी बाते से मैं विशेग लाया हूँ लेटेस्ट बज न्यूज आपके लिए चलिए शुरू करते हैं अब पंद्रा सो रुपे के प्राइस कट के बाद में ये हो गई है तेरह हजार चारसो निन्यानवे रुपे और ये एक्स्क्लूजिवली एमेजॉन के ऊपर अवेलिबल है अब ली जो न्यूज आ रही है दोस्तों हुआ रही है एमेजॉन एलकसा में पाए गए एक बग की और इस बग की वज़े से हो ये रहा है कि जबे भी कोई भी यूजर अगर उससे कुछ भी पूछता है तो ये रैंडमली हसने लग जाता है ऐसा लाफिंग की आवाज आने करेंगी अगर आपने से भी कुछ लोग हैं जो एमेजॉन एलकसा यूज कर रहे हैं और उनको क्या ऐसी कोई प्रॉब्लम आई है मुझे कमेंट में जरूर बताईएगा अगली खबर दोस्तों आसूस की तरफ से आ रही है और आसूस ने अपना गेमिंग लैप्टॉप ला अवेलबल होगा और भी स्मार्ट से सेल पे जाएगा तोस्तों कुछ फीचर्स आपको इसके बारे मैं बता दू फटा फट से तो इसके फीचर्स में है कि इसमें 17.3 इंच का फुल एच्डी IPS एंटी ग्लेर डिस्प्ले लगा हुआ है साथ ही इसमें आपको जो प्रोसेसर म की रैम मिलेगी और 16GB की DDR4 मेमरी मिलेगी जिसे आप 32GB तक बढ़ा सकते हैं इसमें 256GB का साटा SSD भी लगता है और इसमें 1GB की हार्ड रच भी लगा सकते हैं इसके लावा अगर दोस्तों मैं आपसे इसके कुनेक्टिविटी के आप्शन के बारे में बात करूं दोस्तों तो का सपोर्ट है और जो इसका वजन है वो है 3.2kg का बैटरी के साथ में अगली जो न्यूस है दोस्तों वो है Facebook Messenger की और Facebook Messenger Lite वर्जन में भी अब विडियो कॉलिंग का ऑप्शन आ गया है पहले ये ऑप्शन Lite Messenger में नहीं था अब ये इसमें भी इंक्लूट कर दिया है पहले Messenger से दोस्तों आपकी एवल टेक्स कर सकते थे फोटो सेंड कर सकते थे लिंक सेंड कर सकते थे या तो आडियो कॉल कर सकते थे लेकिन वीडियो कॉल का ऑप्शन नहीं था अपसे वीडियो कॉल का भी ऑप्शन मिलेगा जो न्यूस आ रही है दोस्तों वो है शाओमी के एक और फ 9,999 रुपई के प्राइस रेंज से स्टार्ट हुआ है तो इस वज़े से इसकी प्राइस यहां से हो सकती है जो इसके स्पेसिफिकेशन से सामने आ रहे हैं दोस्तों वो आ रहे हैं इसमें 5.7 इंच का इसमें Qualcomm Snapdragon 450 का प्रोसेसर लगा होगा अगर कैमरा की बात करें दोस्तों तो कैमरा इसमें जो आएगा वो 12 मेगा पिक्सल का रियर कैमरा होगा जिसमें F2.2 का अपर्चर होगा LED Flash होगी और Front Camera होगा 5 मेगा पिक्सल का अगर हम इसकी बैटरी की बात करें दोस्तों तो इसमें 3300 mAh की बैटरी लगी होगी देखना यह है दोस्तों यह फोन कैसा होता है और किस प्राइस रेंज में आता है News है दोस्तों वो है Vodafone की तरफ से और Vodafone ने अपना एक नया Pack launch किया है जिसकी की प्राइस है 299 रुपीज और इसमें आपको 56 GB का डेटा मिलेगा साथ ही आपको मिलेगी Unlimited Calls Local, National और Roaming में भी पर इसमें भी एक Page है दोस्तों यह जो 56 GB का आपको डेटा मिलने वाला है यह 3G वे और 4G पे नहीं मिलेगा, यह आपको मिलेगा 2G पर, अजकल 4G और 3G के जमाने में 2G का डेटा कौन यूज करता है और इतना पैसा कौन देगा 2G के डेटा के लिए चलिए देखते हैं Vodafone को इसमें क्या सूजी इस तरह के Pack Launch करने की नीज आ रही है दोस्तों वारी है Google के Gboard Keypad के तरफ से यानि कि यह जो वर्च्वल Keypad आप मोबाल में यूज करते हैं इसमें 20 नई languages और एड़ कर दी है Google ने जिसमें Chinese, traditional और simplified और Korean जैसी languages इंक्रूड की गई है अगली कबर जो दोस्तों आ रही है वो आ रही है Uber की तरफ से और Uber US में लांच करने चाह रहा है Self Driving Trucks जी हाँ दोस्तों अब Self Driving Trucks भी मार्केट में चलेंगे और जो यह Self Driving Trucks है वो Uber की Uber Freight नाम की एप से यूज होंगे और जो अभी इसका जो रास्ता टाइक किया गया है वो केवल Arizona Highway पर कहिया गया है उबर का कहना है कि जो Long Distance और Short Distance में जो लंबा लंबा ठहरा होता है उसमें ड्राइवर्स को बड़ी ठकान हो जाती है जिसके वज़े से यह Self Driving Trucks ड्राइवर को ठकान से बचाने में बहुत मदद करेंगे दोस्तों वो है Sensex की और Sensex में आज 318.48 पॉइंट का इजाफा हुआ है और यह आज क्लोज हुआ है 33,351 पे Nifty में भी आज इजाफा हुआ है और वो है 88.45 पॉइंट फॉर फाइफ का और यह 10,242 पे क्लोज हुआ है और डॉलर की बात करें दोस्तों तो डॉलर में भी आज इंक्रीज हुआ है और आज डॉलर में 0.20 का इंक्रीज हुआ है और ये 65.08 पे close हुआ है सोने में भी उच्छाला आया है दोस्तों और ये 31 points की बड़ोतरी के साथ 30,505 पे बंद हो गया दोस्तों बस आज इतनी थी आपडेट्स आपको कैसा लगा ये buzz news मुझे नीचे comment में जरूर बताईएगा और मेरे चनल को subscribe करना मत भूलिएगा